चैनल को जरूर सब्सक्राइब किया करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें और मेरा इंस्टाग्राम फेसबुक पेज भी है, वहाँ भी मुझे सपोर्ट करें। victor phadi vlog नाम से ये मेरा इंस्टाग्राम फेसबुक पेज है। चलो ब्लॉग की शुरुआत करते हैं अब। और आजकल हैं हम अपने छानी वाले घर में, गांव हमारा है नीचे साइड दुनियार। तो और चारों तरफ चिड़ियों की चहकाने की आवाज़ और चारों तरफ देख सकते हैं दोस्तों हरा भरा हो रखा है। अभी जा रहा हूँ मैं घास लेने, ये जुणखा कोई बात नहीं, मैंने बड़ा रिस्क ले लिया है वैसे, I don't know क्या होगा।
पहाड़ों में पानी काफी ठंडा, ऐसा लग रहा है जैसा अभी इसमें आइस डाली हो। लेकिन
और मेरी पहाड़ी दाल मखनी भी तैयार हो चुकी है। और ये दोस्तों नमस्कार, मैं victor phadi, victor phadi vlog में दोस्तों यार आपका स्वागत है। मैं हूं दोस्तों उत्तराखंड के टिहरी जिले के प्रतापनगर से ग्राम सभा तुनियार से। तो दोस्तों यार काफ़ी लंबे टाइम बाद ब्लॉग बना रहा हूं, कुछ दिनों की छुट्टियों के लिए मैं घर आ रखा हूं। और आजकल हैं हम अपने छानी वाले घर में, गांव हमारा है नीचे साइड तुनियार। तो छानी में है, छानी का नज़ारा सुबह का कुछ इस तरह मस्त। सुबह का टाइम हो रहा है दोस्तों, छः बज चुके हैं। वैसे यहाँ उठ जाते हैं पाँच बजे से पहले पहले। तो आजकल मौसम पहाड़ों का देखो कितना मस्त हो रखा है। यह है दोस्तों हमारा छानी वाला घर का नज़ारा कुछ इस तरह आपको दिखाता हूँ छानी के घर कैसे होते हैं। यह है हमारा प्यारा सा घर और हमारी ये भैंसे, हमारे भैंसे मार रहा है मेरे को। और ये नीचे साइड हमारा सगवाड़ा और पापा लगा है वहाँ पे कुछ फिक्स करने पे। और सामने देखो हमारा जंगल, वहाँ जा रखे घास काटने के लिए मांझे और सुबह सुबह चल गए चाचे और घास काटने के लिए, वहाँ निकाल रहे हैं घास। वैसे तो दोस्तों यार सुबह सुबह उठने की आदत नहीं है मेरी, क्योंकि होटल लाइन की ड्यूटी मेरी अलग है। सुबह दस बजे ग्यारह बजे उठना या दिन की ड्यूटी होती है एक बजे उठना होता है। पाँच छः बजे यहाँ गाँव में, गाँव में तो अब लोग भैंस वगैरह उतना नहीं रखते, तो इतनी गांव में भी आराम से सात या आठ बजे उठते, पर इधर छानी में मम्मी और सुबह पाँच बजे उठ गए थे, तो मैं भी छः बजे उठ गया थोड़ा सुबह का नज़ारा कैप्चर करने के लिए। कितना मस्त मौसम हो रखा और चारों तरफ चिड़ियों की चहकाने की आवाज़ और चारों तरफ देख सकते हैं दोस्तों हरा भरा हो रखा है, क्योंकि अब ऐसे नज़ारे काफ़ी कम देखने को मिलते हैं। चिड़ियों की चहकाने की आवाज़, सुबह सुबह उठो, घास के लिए जाओ, पहाड़ों में दोस्तों ऐसे आजकल बारिश का मौसम हो रहा है और फाइनली बादलों को चीर के सूर्यदेव ने भी अपने दर्शन दे दिए हैं और हल्की सी धूप निकलनी शुरू हो गई है, पर बादल काफ़ी ज़्यादा लगे हुए हैं। तो पहाड़ों में मौसम का कोई भरोसा नहीं, कब धूप और कब बारिश होगी। अभी जा रहा हूँ मैं घास लेने, ये जुणखा सामने मम्मी और गए थे घास लेने, तो मम्मी ने घास काट लिया, तो मम्मी ने बुलाया घास लेने आ जा, तो चलते हैं। मैंने कहा थोड़ा अपनी फिटनेस भी हो जाएगी इसी बहाने। अभी आ चुका हूँ दोस्तों मैं सामने जंगल में, यहाँ माँ घास वगैरह निकाल ले। जगह का नाम है छाड़, काफ़ी यूनिक नाम है ना। और ये सामने घर, यहाँ चाचे और का है और ये वाला हमारा है। पहले यहाँ काफ़ी सत्रह अठारह परिवार रहते थे, देख सकते हैं आप, ऊपर भी घर है, यहाँ भी है, उस साइड भी है कुछ घर। ये मतलब सारे खंडर हो गए, कुछ इधर है और कुछ यहाँ इस साइड है। तो सत्रह अठारह परिवार रहते थे, तब सारे लोग आते थे तो काफ़ी रौनक थी, सबके खेत हरे भरे रहते थे। अब खेत आज ज़्यादा सारे बंजर पड़ गए ऊपर के, अब नहीं रहे, नहीं आते ऊपर वाले साइड के, कोई नहीं आते। अब दोनों आते हैं यहाँ पे, मम्मी पापा यहाँ, चाची और इधर, बस और कोई नहीं आता। अब एक चाचा और का मकान है यहाँ पे, चाची भी आ जाते हैं एक दो महीने के लिए, ज़्यादा नहीं। तो कुछ इस तरह नज़ारा हमारा छायनी का। और गांव है हमारा नीचे, यहाँ से दिखा दूँ मैं आपको नीचे अपना गांव, ये है नीचे हमारा गांव सामने तो यार, यहाँ से आधा ही दिख रहा है, बड़ा गांव है काफ़ी।
पहले सारे लोग छायनी में आते थे, लगभग छः सात साल पहले की बात है। और हमारा गांव में सबके दूसरे घर भी हैं, मतलब छायनी साइड, किसी के इस साइड, किसी के उस साइड, मतलब सबके हैं। तो लोग गर्मियों में छायनी की तरफ चले जाते थे, अब नहीं जाते लोग। अब देखो सारी सुविधाएं आ गई है, सामने रोड भी है और घर घर में पानी आ गया है, पूरी फैसिलिटी है, घर घर में लाइट भी है अभी। और सुविधाएं भी इतनी लेट आई है कि लोगों ने तब तक पलायन कर दिया है। अब तो गांव में भी लोग उतने नहीं रहते, अब गांव से भी लोग ऋषिकेश, देहरादून ज़्यादा पलायन। आपको पता है उत्तराखंड का क्या हाल है, पलायन बहुत बड़ी प्रॉब्लम है उत्तराखंड में, हर कोई माइग्रेशन करता है। तो I am so lucky still यहाँ छायनी में आने का सौभाग्य मिलता है जब तक माँ बाप हैं। पता नहीं हमारे आने वाली जनरेशन और हम प्रॉपर यहाँ आ पाएंगे या नहीं।
और मांझे ने निकाल दिया घास और यहाँ पे लगाया जा रहा है भारा सुदेट्टा, ये लकड़ी को हम बोलते हैं पहाड़ी भाषा में सुदेट्टा। तो इस पे लगाया जा रहा है घास और मैं लेके जाऊंगा कंधे पे, आपको दिखाता हूँ कैसे लगाया जाता है भारा।
ये है दोस्तों भारा, इस तरह घास को लकड़ी के बीच फंसा के और रस्सी से इस तरह अपने दोनों कंधों में मैंने रस्सी को फंसा दिया है। वैसे ही साइड से फंसाते हैं, बट मेरे कंधों में पूरी तरह नहीं आ रहा था ना, मैंने अंदर ही हाथ घुसा दिए। और काफ़ी रिस्की है अंदर हाथ घुसाना, क्योंकि हल्का सा पहाड़ों में फिसल गए तो आप इस रस्सी से अपने आप को नहीं छुटा पाओगे और सीधे <laughs> जहाँ जहाँ घास जाएगा नीचे की तरफ आपको वहीं जाना पड़ेगा। काफ़ी जोखिम है। साइड से इसलिए फिसल रखते हैं ताकि अगर हल्का सा धक्का भी लगे तो रस्सी निकल जाती है। बट कोई बात नहीं, मैंने बड़ा रिस्क ले लिया है वैसे, I don't know क्या होगा, लेकिन पहाड़ी है, इतनी आदत तो होनी चाहिए पहाड़ों में चलने की। सात को निकाला था मांझी ने और चार महीने लिए, तीन मांझी लेके आएगी। निकलते हैं, शाम को इसका असर ज़रूर होगा। अभी तो थोड़ा जवानी दिखा रहा हूँ, शाम को पेन बताएगा। सामने जाना है मैंने, ज़्यादा दूर नहीं है, बट आदत नहीं है इसलिए काफ़ी दूर है मेरे लिए। फाइनली पहुँच चुका हूँ मैं घर पे और ये वाला घास लेके आया था मैं। आजकल बरसात का मौसम है तो घास काफ़ी हैवी होता है, इतना आसान नहीं था, बट रास्ते में तीन चार जगह बैठना पड़ा और फाइनली घर पे पहुंच गए। अभी दस भी नहीं बजे हैं और यहाँ ऐसा लग रहा है कि आधा दिन ख़त्म हो गया है। और जब नीचे होते जॉब पे तो ग्यारह बजे उठना आराम से, ऐसा लगता है ग्यारह बजे ही सुबह हो रही है। पहाड़ों में पानी काफ़ी ठंडा, ऐसा लग रहा है जैसा अभी इसमें आइस डाली हो, लेकिन नहाना तो पड़ेगा ही। और नहाते दोस्तों अब हर हर महादेव। ओह, ओह, काफ़ी ज़्यादा ठंडा पानी हो रहा है, लेकिन हाँ सुकून सुकून मिल रहा है अब। और दोस्तों अभी टाइम हो रहा है साढ़े ग्यारह, नाश्ता वगैरह कर दिया है और मस्त अपना नहा धो के तैयार हो चुके हैं। माँ जी गई है मेरे खेतों में अभी, पापा गए गांव वाले घर में, परिवार में भाभी और भी रहते हैं, बच्चे और भाभी और रहते हैं गांव वाले घर में, क्योंकि बच्चों की पढ़ाई स्टार्ट हो चुकी है तो इस हिसाब से मतलब बच्चों को स्कूल रखा है। तो वहाँ से मार्केट नज़दीक पड़ता है, रोड भी नज़दीक पड़ती है, तो बच्चे इसलिए गाँव में रहते हैं भाभी और। और शाम को पापा आएंगे और पापा भी शाम को अपनी जॉब पे चले जाते हैं। ऊपर हमारे यहाँ थोड़ा ऊपर इधर से ही सोलर प्लांट वगैरह लगे रहते हैं, तो पापा वहाँ जॉब करते हैं। तो चलो मेरा काम है खाना बनाना, खाना बनाना, दिन की तैयारी करना, तो मैं खाना वगैरह बनाऊंगा।
और मेरी पहाड़ी दाल मखनी भी तैयार हो चुकी है और दूसरी तरफ चावल चढ़ा दिया मैंने प्रेशर पे। इसके बाद हमारा खाना हो जाएगा रेडी।
हाँ दोस्तों बना दिया है, कपड़े थे थोड़े बहुत अपने धुलने के लिए धुल दिए हैं। और माँ जी भी आ गई है खेत से। अब खाना पीना खाते हैं, उसके बाद रेस्ट करेंगे, उसके बाद सीधा शाम को बनाएंगे ब्लॉग। क्यों हो रहा है दोस्तों, शाम के छः बज चुके हैं और हमारी भैंस वगैरह भी थोड़ा देर पहले बाहर आ गई थी। और अभी जाऊंगा मैं सामने वाले घर में चाचू औरों के यहाँ, चाचू औरों से मिल के आ जाता हूँ। और शाम का नज़ारा कुछ इस तरह। और दोस्तों अभी आ गया हूँ मैं चाचू औरों के घर पे। ये हमारा चाचू औरों का घर, ये बैल भैंस। और दोस्तों अभी हो रहा है टाइम शाम के साढ़े सात बज चुके हैं और सामने चाचू औरों के यहाँ लाइट जल चुकी है। रहते नहीं है यहाँ, रहते गांव वाले घर में। सोलर लाइट लगी है, ये वाली लाइट अभी जली नहीं और सामने हमारी वाली लाइट भी जल गई है। है चाचे औरों का घर और ये उनके जानवर, भेड़ वगैरह, भैंस और बैल। और अब अंधेरा होने वाला है। और यहाँ रहते चाहे हो लाइट भी जल गई यहाँ की। अब हो गया उजाला ही उजाला।
भाई मैं लुका गाड़ी नहीं खाया वो चौना से बैठी
और यहाँ पे देखो निक्की शर्मा रही है,
नहीं जाते गड़े में गाड़ी
चाचा निक्की रहती है यहाँ। अंधेरा पड़ने वाला है, अभी निकलता हूँ मैं अपने घर के लिए।
ही नहीं खाया गड़े
लाइट ऑन हो चुके हैं। निक्की शर्मा रही है। अभी आ चुका हूँ दोस्तों अपने घर पे, चाचे और के आ गया तो थोड़ा बैठा वहाँ पे गप्पे सप्पे मारी। और ये यहाँ पे माँ जी और पापा माँ जी बना रहे खाना। यह है रात का कुछ इस तरह हमारे घर का नज़ारा। और ये पहाड़ी किचन। और दोस्तों यार रात के नौ बज चुके हैं, चलो अब डिनर करते हैं। तो कुछ इस तरह आ रहा आज का दिन। दोस्तों यार आज का ब्लॉग करते हैं यहाँ पे खत्म। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करें। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे भी फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पेज और Facebook page Victor Phadi vlog नाम से है, ये है, तो प्लीज़ वहाँ भी मुझे सपोर्ट करें। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, अभी के लिए चलते हैं, बाय।